नमस्कार नीमच नीमच टुड़े में आपका स्वागत है नवरात्री का आज पर्थम धीने और चेत्र नवरात्री के पर्थम दिन के अवजर पार हम आपको दसंग करा रहे हैं मां भाद्वा के जिहां मां भाद्वा का दरबार नीमच से 17 किरो मिटर दूर इस्तित ग्राम मां भाद्वा में इस्तित है और यहां मंदिर करीब 200 साल कुराना है मां भाद्वा का चमतकारिक इस्तान यहां पर लखवा रुग्यों के लिए जना जाता है जो लोग लखवा इस्तित हो कराते हैं वे मां भाद्वा के धरबार में रहते हैं और वे पूर्णता से स्वस्त पूरे देश में परसिदे और मालवा मेवार की वेश्णो डेवी के नाम से यह मंदिर चमना जाता है इस मंदिर की महिमा इतनी प्रसिदे कि हम भारूमाता के जल से इसनाम करने से जीवन के सारे कफ्ष दूर हो जाते हैं खास तोर पिस्तवीर के सारे रोख दूर हो जाते हैं साल की दोनों अवराध्री पर यहां मेले काहिजर होता है और इन मेले में करीब करीब पचास से साथ हजार लोग पूसते हैं और खास तोर पर दूर्गा अश्ट्रिमी के दिन महायक उताए और नीमत मनासा जावर मंसोर से हजारों सरदालू दूर्गा अश्ट्रिमी की राख भर पेदल चलते हैं मा के महायक उमें भाग लेते हैं और मा के दर्संकर धन्य हो जाते हैं मा भादवाक राणी के पानी की महिमा ऐसी है जिसको लेकर प्रसित कभी बाल कभी वेरागी ने दो लाई लिखिती के है भादवा राणी थारो अमरत है पानी जियां, बादवा माँ का जो पानी है, वहां अमरत के समान है, जिसके नहाने से, जिसके पर्स करने से सरीक के कष्ट दूर होते हैं। या मंदिर भवी रूस से जुबन कर तयार हो जाएगा तो देश और दुनिया का सब से आकर्सक डेवी मंदिर होगा लगतों के आस्त्रा का यह एक बड़ा जैनल विंदू है